आ प्रकार नी जे संग्नियाओ छे ये मूढ तो विवेचन नूँ जुदी जुदी आपने कृती ने जोई शक्किये साहित्य ने जोई शक्किये येना माटे नी एक द्रूस्ती छे तो आ कृती मा विवुराण अने आपने समिक्षाने करिये छे ये दर्मियान बीजी जे प् जानितु उदारण आपने लई जे थी आपने समझ वामों सररत्यारे तो आपने त्या राउजी पटेलनू मारी आखे कंकुना सूरज आत्मया कावे बहु जानितु काविया छे अन्ने आपने जानिया चे ये मा कावियों उपर घणी बदी चर्चाओ थाई जे एना आखे कंकुना सूरज आत्मया अन्ने मारी वेल शंगार वीरा केरे एकर्टो सीधो आपने मळे छे के आमा मृत्युनी वाज छे अन्ने ए मृत्युने जाने के वेलमा जे रहो छे लगने नू एक दुरुश्य होए ए रीते आखी वात करवा माँ आवी छे पड़ जहम जहम आपड़े घीत मां आगल वत्ता जहिया छिये MM, आ वधारे संकूल बनतू जाई छे, अने एक जग्या यहू आवे छे के मने वागे सजीवी हडवाश, मने वागे सजीवी हडवाश, तो आ सजीवी हडवाश, तो यहना केकला अर्थ गटन हो, आपड़े तया थया छे कि आ अर्थ गटन करता होई छे, अर्थ गटन करनार भावक अथवा विवेचक छे, एनी जे भावन ख्षमता छे, अथवा तो एनी जे तर्क, बुद्धी, अने एनू जे आस्वाज ख्षमता छे, एना उपर नक्की थाई छे, गणिवकर आपड़े तया उपन बनतू होई छे जे क्रुती जे अर्थ आपणने आपए छे, एना थी साव सामा छेडाना अर्थो पन आपणने मरता होई छे, जे कदाज क्रुती साथे एटला सल्लगन न पण होई, एटले आपने तिया बीजो एक कावी, ओमा शंकर नू बढ़ता पाणी काविया छे, तो क्रुती ने पास-पास डुंगर वनो बढ़ी रहाची है, नदीनी है, एम ताई जे कर लाव उछडी ने आने आ समावी दवा आगने, पन एवु ठाई शक्तु न थी, तो जेरे क्रुती ने आपणे वाद करी छे, त्यारे आपनने आ वस्तु जोवा मले छे, पन सर्जा के जेरे वाद करी त्यारे आनू अर्थ गटन बढ़ आई शे, उमा शंकरे आप आचन नू प्रयोजन बतावियू, के आमा आजादी दर्मियान जे युवा नो आजादी नी लड़त मा जोडाएला हता, ए मनो भाव आँ छे, एटले तरत आपने एक रुती नू अर्थ गटन बढ़ आई तो यह आपने अर्थ गटन मर्यू, तो आरी ते कृती ना एक चौकस अर्थ गटनों माती आपने पसार थता हो यह ची है, आना विवेचन नू मुख्य कारी है चे के कशाक मुल्यांकन पर आपवू, कृती ने अउध घाटी तो करवी आरी ते, यहनी समिक्षा, आउलोकन, अर्थ गटन, विवरन, पड़ यह पहुची ने कृती विश्य का एक चौकस मुल्यांकन आपू, तो आपने तिया मुल्यांकन ना ख्यालों बे रिते छे, कि एक तो आपने कलाना जे, क्रुती तरीके कलाना जे नियम हो छे, यहने आजार राखी ने आपने कृती नू मुल मुल्यांकन करिए, एकले TSLAT बहुसरस वाद करीछे, विवेचंदनी वाद करता, मुल्यांकन नी वाद करता, क्यों कोई पन कृती एक रूती उत्त, कलाकृती तरीके उत्तम छे के नहीं, यहने आपने कलाना माप डंडो, कलाना मान डंडो ध्वारा आपने नक्की करी शेक पने पने तपासो पड़े, एनो आपने विजू उदारन लईने वाद करिये, कि मलेला जीव जे नवल कथा चे पन्ना लाली बहु जानी त्या उदारनो आपने लई यह जे थी वाद ने बरोबर समझी शेकाए, तो मलेला जीव नवल कथा चे इन कलाकृती तरीके नक्षि उत्तम क्रूती छे, कलाना आपने जे नवल कथा स्वरूपना ने बधा जे आपना जे टूल्स छे, एने आपने बरोबर एने जोहिए, तपास ये, तो आपने उत्तम क्रूती लागे छे, पन मानवीनी बवाई भवाई ये महान कला क्रूती छे, कारण के मानवीनी बवाई આપ્લે નसિર કલા પને એક બુહત જीવન સંદર્ર્માં પણ जीवन दर्शन संदर्मा पन जोईए ची है, मानव गवरव ना पन संदर्मा जोईए ची है, कारण के नान्वीनी भवाई वात्ता आपने जे अर्थ मलें चे, के भूखती पन बूंडी भीख चे, कारण के भूखतो मात्र आपना हाडचाम ने ओगाली नाख्या चे, पन करिये, त्यारे मात्र कलाा ना संदर्म ने, पंड आप्रकार ना जीवन शं'Tर्मा जीवन मापन संद्मा आपका जीवन अर्चाई ची चे. जीवन और थे बुखती रहे चे, Says महान कलाकरुतियों के शोपता है, कि हीज्या PJRी मुल्केंट मुल्या फंगाली चै के और में riend तक आपड़े जोई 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 ए तो एमाज ये रिते कृतिना आस्वादो आपया चे के भावक ने कवीता सुधी लई जाई छे एना रसस्थानों सुधी लई जाई छे आगल कईू तेम आबधू क्याम बनियू एने खोली आपये चे तो आ अंते पछी जे मुल्यांकन पर सर्जयक आवे छे विवेचक आवे छे तो ए मुल्यांकन पर आवे छे ए विवेचन नू एक महत्वनू पासू छे आने विवेचन नू स्वरूब ये आरीते बंदातू होई छे अवे आपड़े आपना व्याख्यान ना छेल्ला मुद्धा पर आवी है के सर्जननी वाद क our चे अब तेया है शाहिते विवेचन नी अने एक पद्ध tolerantी हो छे ओं अई तमने अजे पद्ध ये पद्ध युनी वाद करी रहो छो जेमके शास्त्रिय विवेचन अइतिहासिक विवेचन तुलना आत्मक विवेचन मनोवाइज्ञानिक विवेच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च शास्त्रीय विवेचन यें अंग्रेजी माँ एकेडेमिक विवेचन की आव मावे छे। एहने केंद्रमा राखी ने एना धोरणों ने अधारेज एक क्रूती नूं मुल्यांगन करवा मा आवे छे एज रिते आपड़ी जे अर्वाचीन जे क्रूतियों छे ए अर्वाचीन क्रूतियों मा कोई नाटक नू जारे वाद करता होई के कोई नवल कथा नी जारे वाद कर प्रकान नी विवेचन नी मरियाद ये छे कि यहमा विवेचक नी पूता नी भावक तरीके नी रूची यहमा कामे लगाडी शकाती न थी प्रकान नी विवेचन नावी प्रचलित चे अत्यारे सवथी वधारे आप्रकान नुविवेचन थाई रहे उछे येनू तो एकद कवी नी अन्या कृतिना संदर्भ माचर चाप एकद सर्जक नी जे कृतियों होई एनि ये परस पर तुलना डाखला तरीके उमा संकत जोशी गंगोत्री अने निशित होई येम निज पासरती जे लखायली जे धारा वस्तर चे अने सब्त पदी छे आप बनने बेवाजू बब्ब्बब्बब जे रचनाओ छे ये रचनाओ ना एनि तुलना ने आधारे कवी नो एक कवी तरीके के तो विकास थाई हो छे एनि येमा साह अने निरंजन भगत बनने एकज यूग ना कवी छे छता पण बनने जे रचे वूछरा छे ये आखी परिश्तिती जुदी छे एमा बनने माई परिश्तिती माँ बेधने कारणे येमना सर्जन मां कवी बेद छे एमाथी प्रगट थाया छे एमाँ खास करेंदे बे स् सवनेट और शुन्दर ओव संकर न सनेट तो आउस्वनेट न शरूप नी चरचाकरी ने टुलना वह अम वाडाओ होई न शक्या, आपणे एकज बाशाना बे कवियों के बे कृतियों नी तुलना पण करी शक्या, ये जिरते मैंनो विगने आइतियासिक विवेचन मा आपणे कोई पण कृति ने एना एक धरोके कोई नवल कता चे तो इन नवल कता ना इतियास मा एनू सू स्थान ये बताव तु आपणे विवेचन करिये क्या शरक्याक श्थान छे ये बताव तु आपणे जिरते मोम विवेचन करिये और इतियासिक विवेचन मा आवे शे प्मात्र केंद्रमा राखी ने यहीवल्य सविवेचन पत्र में सुच शच्रेmm है कुई सुरूर्त केंद्रमा राखी ने यहीं आपुरी लक्षी वीवल्य में चे तो आएक ब्रुहद वीशाय चे ने गणो संकूल वीशाय चे विवेचन आपड़े अटला टूंका समय मां मात्र ये नू आछो पातलों आपड़ने एक ख्याल आवे ये मांटे नू आपड़े एक प्रयत्न जोयो चे विवेचन सोचे सर्जन सोचे भावन सोचे इक एक बध्यत्यों लई ने एक एक कल्लाक वाद करी शकाय ए प्रकार नो आपणो विशय छे पॉण आपडे अत्यारी आई अटक ये छिये आबार संधान और गुजरात इंटेग्रेटर क्लास्रूम सेटलाइट ना माध्यम थी जोड थी कडी एटले संथ